हेलो गाइस, तो आज हम लोग बात करेंगे लेसन 177 को-लोकेशंस के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग कोलोकेशंस का मतलब समझ लेते हैं कि कोलोकेशन का मतलब होता क्या है। तो कोलोकेशन का मैं मतलब मैं बताता हूँ। कोलोकेशन का मतलब जैसे देखिए, हम लोग जस्ट एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कोई भी दो, देखिए दो वर्ड है, जब वो दो वर्ड आपस में जब मिल करके वो फिट हो जाते हैं आपस में, ठीक है, तो उसे ही हम लोग कोलोकेशन कहते हैं। कोई भी दो वर्ड या फिर कोई फ्रेज़ आपस में जब मिल करके फिट हो जाते हैं तो उसे हम लोग कोलोकेशन कहते हैं। फिट हो जाने का मतलब मैं यहाँ पे अभी आपको समझाता हूँ। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ फास्ट फूड, ठीक है। तो अगर हम फास्ट फूड का एग्जांपल ले रहे हैं तो फास्ट फूड में क्या कौन कौन से दो वर्ड हैं, पहला फास्ट है, दूसरा फूड है, ठीक है। तो जो ये दो जो वर्ड्स हैं तो यहाँ पे देखिए ये सूटेबल है, मतलब आपस में देखिए फिट हो रहे हैं। फास्ट फूड ये आपस में फिट हो रहे हैं, सुनने में भी ठीक लग रहा है और करेक्ट भी है ये, ठीक है। तो ये क्या है, फास्ट फूड हम लोगों को सुनने में ठीक लग रहा है और करेक्ट है, और ये आपस में फिट हो रहे हैं। अब यहीं पे देखिए फास्ट फूड को हम लोग अगर दूसरे वे में लिखें, जैसे फास्ट का मतलब देखिए क्या होता है, फास्ट फूड का मतलब कि जल्दी जो खाना ख़त्म हो जाए उसे हम लोग फास्ट फूड कहते हैं। फास्ट मतलब कि जो तुरंत, मतलब जल्दी जो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे फास्ट का मतलब देखिए, फास्ट का सिनोनिम क्या होता है, एक क्विक होता है, क्यू यू आई सी के। तो यहाँ पे अगर हम क्विक लिखते हैं, क्यू यू आई सी के, अब यहाँ पे क्विक, क्विक फूड अगर हम लोग यहाँ पे लेते हैं, अब देखिए, अब एक फास्ट फूड को आप यहाँ पे देखिए और क्विक फूड को देखिए, अब बताइए दोनों में से कौन आपस में फिट हो रहे हैं, कौन-कौन से वर्ड आपस में फिट हो रहे हैं। तो आप जब भी देखिएगा तो फास्ट फूड क्या है, ये आपस में फिट हो रहा है। फास्ट और फूड दोनों आपस में जब मिल रहे हैं तो ये फिट हो जा रहे हैं, फास्ट फूड, ठीक है। ये मतलब कि एक, एक मीनिंग बना रहे हैं कहीं ना कहीं, और मतलब मीनिंग बना रहे हैं। और दूसरा चीज़ ये है कि ये करेक्ट लग रहे हैं, सुनने में भी ठीक लग रहा है, और ये चीज़ हम लोग यूज़ करते आ रहे हैं इस चीज़ को, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों को सही लग रहा है सुनने में कहीं ना कहीं। क्विक फूड भी देखिए ठीक है, सही है, बट क्विक फूड जो है ये आपस में फिट नहीं हो पा रहे हैं। फिट क्यों नहीं हो पा रहे, क्योंकि ये सुनने में अच्छा नहीं लग रहा है। दूसरा इस, इन, इस वर्ड्स का हम लोग कहीं भी यूज़, इस तरीके का वर्ड हम लोग कहीं भी यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, quick food, but fast food का यूज़ हम लोग करते हैं। सो यहीं पे देखिए इसी का मतलब कोलोकेशन का मतलब ये होता है जो आपस में फिट हो जाएं, ठीक है। फास्ट फूड हो गया और क्विक फूड जैसे हो गया, तो ये क्या है, आपस में फिट हो गए। जो फास्ट फूड है ये आपस में फिट हो गए और क्विक फूड जो है वो आपस में फिट नहीं हो पाए, तो इसलिए ये कोलोकेशन नहीं है और फास्ट फूड जो है वो कोलोकेशन है। तो मैंने, अ, बस एक एग्जांपल लेकर के समझाया है और आगे हम इसको अच्छी तरीके से समझेंगे पूरे लेसन में, ठीक है। सो एक्सरसाइज ए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं, ए क्या है, read and discuss how make and do are used with other words, use them in sentences. अब देखिए यहाँ पे क्या है, how make and do, मतलब कि देखिए how make and do यहाँ पे है। देखिए मेक एंड do को हम लोग कैसे यूज करते हैं, ठीक है, अदर वर्ड्स में। जैसे देखिए यहाँ पे do versus make यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए the difference between do and make, अब, अ, डू और मेक के बीच में क्या डिफरेंस है ये आपको यहाँ पे बताया गया है। तो ये आप पूरा पढ़ेंगे। जैसे कि देखिए वर्क, जॉब और टास्क की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे डू का यूज़ हम लोग किस तरीके से करते हैं वर्क, जॉब, जॉब्स और टास्क में। तो do the homework, do the house work, do the homework, do a good jobs और do your course. तो यहाँ पे देखिए ये चीज़ें जो है ना, देखिए यहाँ पे क्या है, जो वर्ड आपस में ऐड हो रहे हैं तो वो क्या है, को लोकेशन है। जैसे do homework, sorry do house work जो है ऊपर, तो यहाँ पे द तो एक ऐसे यूज हुआ है do the house work. तो देखिए जो हाउस वर्क है और डू है, ये दोनों वर्ड जो हैं आपस में कहीं ना कहीं फिट हो रहे हैं। तो इसे हम लोग क्या कर रहे हैं, मतलब ये आपस में जब फिट हो रहे हैं तो यही क्या है, को लोकेशन है। यहाँ पे do the house work जो है ये आपस में फिट हो जा रहे हैं, तो इसलिए क्या है, ये को लोकेशन है। सो, इधर अब देखिए यहाँ पे डू का और यूज़ कहाँ कहाँ पे है, non specific activities, do something, do nothing, do anything, do everything, ये सारे सारे आप ध्यान, आप गौर कर सकते हैं, इस चीज़ को आप नोटिस करिए कि सभी में देखिए दो वर्ड हैं, दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, फिट हो रहे हैं। तो इसी को हम लोग जो फिट होता है ना, इसी को हम लोग कोलोकेशन कहते हैं। Do something, do nothing, do anything, do everything, ये सारे के सारे क्या है, कोलोकेशन हैं। और कहाँ पे हम लोग डू का यूज कर सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है। Now replace verb when obvious, जैसे कि do your hair, do the dishes, do the exam, do the laundry, ठीक है। तो इस तरीके से है। नाउ अब देखिए यहाँ पे मेक के ऊपर बात किया गया है कि मेक मतलब कि मेक का हम लोग कैसे यूज करते हैं। तो make a cake, make breakfast, make dinner, make a cup of tea, फिर ऊपर उसी तरीके से आपका मेड अ गोल्ड और मेड फ्रॉम ग्रेप्स। तो यहाँ पे ये आप अपने आ, मतलब ये सिर्फ आपको पढ़ना है और समझना है कि इस तरीके से क्या है, डू और मेक से वर्ड्स एक सेंटेंस आप कह सकते हैं कि या फिर एक फ्रेज कह सकते हैं कि एक बनता है, ठीक है। सो, इस तरीके से आप, ये पूरा का पूरा आप पढ़ेंगे सबसे पहले तो ऊपर, और इसको समझने की कोशिश करेंगे कि कोलोकेशन होता क्या है, क्योंकि देखिए आप हर जगह देखेंगे तो कहीं ना कहीं दो वर्ड्स ही यूज हुए हैं, ठीक है। Do your hair, do और दूसरा है योर हेयर. तो यहाँ पे देखिए दोनों जो आपस में ना फिट हो रहे हैं, इसीलिए इसे हम लोग कोलोकेशन कहते हैं। अगर ये आपस में फिट नहीं होते तो इसे हम लोग कोलोकेशन नहीं करते। अब जैसे कि अब यहाँ पे अब एग्जांपल मैं बताता हूँ आपस में फिट कैसे नहीं होते। जैसे यहाँ पे do your hair, अब यहाँ पे आप कहते हैं do your, do your hand, मतलब do your hand, क्या do your hand मतलब कि देखिए, या फिर do your fan, do your fridge, do your washing machine. तो ये देखिए कहीं कहीं पे मतलब कि एक फिट नहीं हो पा रहा है कि यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है ये, ये do your fridge, मतलब ये देखिए कहीं पे एक तरीके से फिट नहीं हो पा रहा है, तो इसलिए ये क्या है, कोलोकेशन नहीं होगा, ठीक है। और do your hair जो है, मतलब do your hair कहने का मतलब यहाँ पे do your hair से आप मीनिंग निकाल सकते हैं कि अपने बाल को मतलब सही कर लो, या फिर मतलब अपने बालों में चोटी कर लो, मतलब कहने का मतलब ये है, इसे एक तरीके से शॉर्ट फॉर्म में बत-, लिखा जाता है, ठीक है। कहीं ना कहीं ये एक शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है। नाउ अब नेक्स्ट देख लेते हैं एक्सरसाइज बी। एक्सरसाइज बी क्या है, match the words that go together.
अब देखिए यहाँ पे आपको उन्हीं वर्ड्स को मैच करना है। सबसे पहले आपको वन टू थ्री से फिफ्टीन तक दिया है, दूसरा आपको ए बी सी डी से ओ तक दिया है। तो आपको ए वन जो नंबर है उसे अल्फ़ाबेट में मैच करना है, जो भी वर्ड टुगेदर मतलब जो फिट हो पा रहे हैं आपस में। तो अब देखिए हम कैसे इसे करेंगे मैच। अब देखिए मैच करते हैं। सबसे पहला हैव है, तो हैव को देखिए आप किससे किससे मैच कर सकते हैं। हैव को आप यहाँ पे मैच कर सकते हैं हैव टी. तो यहाँ पे देखिए हैव टी अगर आप यूज़ करेंगे तो हैव टी क्या है, आपस में फिट हो जा रहा है, तो इसे इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, कोलोकेशन कहते हैं। तो हैव टी यहाँ पे मैच हो जाएगा। दूसरा क्लीन है, क्लीन में देखिए क्लीन आप किससे किससे, clean, clean teeth, clean home, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है आप क्लीन का यूज़ दोनों जगह कर सकते हैं, क्लीन टीथ में भी, क्लीन होम में भी। Now watch क्या है, वॉच है यहाँ पे, तो वॉच का आप यहाँ पे कर सकते हैं टेलीविज़न से ऐड, वॉच टेलीविज़न, ये देखिए फिट हो रहा है आपस में। Now go for a work, यहाँ पे देखिए go for a work, work पे आप कर सकते हैं। फिर meet with the latest fashion, और फिर आप कर सकते हैं मीट द वर्ड. यहाँ पे देखिए मीनिंग अलग अलग हो सकता है मीट का। मीट द वर्ड का कहने का मतलब है कि जैसे कि आप कोई भी कहीं भी कोई वोकेबलरी में फंस जा रहे हैं आप रीडिंग करते समय, तो आप उस वर्ड से, से मिलने का मतलब, कहने का मतलब ये है कि उस वर्ड्स में डीपली आप उसको जा कर के समझिए, उस वर्ड से मिलिए आप, मतलब मिलने का मतलब है कि उसको समझिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए मीट का मीनिंग चेंज हो जा रहा है। सो उसके लिए कंफ्यूज मत होइएगा कि मीट द वर्ड का कहने का मतलब है कि शब्दों से मिलना कहा जा रहा है यहाँ पे। उस शब्दों से मिलने कहा जा रहा है, यानी कि मतलब कहीं पे अगर आप फंस रहे हैं तो वहाँ पे मीट द वर्ड मतलब उस वर्ड से आप मिलिए, उसको जानिए और उसको समझिए कि वो वर्ड है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहने का मतलब है। नाउ अब गेट की बात करते हैं, तो गेट क्या है देखिए, यहाँ पे आप गेट पे क्या कर सकते हैं, get the good work, get the good work और अ, और भी आप देखिए अगर गेट का आप यहाँ पे एग्जांपल लेंगे, get late, I am getting late, जब आप ऐड कर, जब आप एक सेंटेंस बोलते हो I am getting late, तो यहाँ पे देखिए गेट लेट, तो गेट लेट भी आपस में फिट हो रहा है, तो ये भी आपका हो सकता है। Now start, seven, seventh है, सेवन है स्टार्ट, तो स्टार्ट में देखिए start the word, start the good work, start walk और स्टार्ट वर्क, स्टार्ट वॉक हो गया, स्टार्ट वर्क हो गया। देखिए ये सारे के सारे क्या हैं, स्टार्ट से मतलब फिट हो रहे हैं, ठीक है। ये सारे के सारे क्या हैं, जितना मैंने बोला ये सारे स्टार्ट से फिट हो रहे हैं, तो ये सारे आप में से, इनमें से आप कोई भी लिख सकते हो। Now do की अगर हम बात करें तो डू देखिए, डू होमवर्क, डू जैसे ऊपर हम लोगों ने देखा भी है डू योर होमवर्क, तो यहाँ पे डू होमवर्क ये आपस में फिट हो रहे हैं, ठीक है। नाउ अब टर्न अप पे देखते हैं, टर्न अप अ शॉवर, ठीक है, टर्न अप अ शॉवर, उसके बाद है get over, so get over, get over work, ठीक है, और गेट ओवर आप किस पे लेकर लेके जा सकते हैं, गेट ओवर द वर्ड, ये सब देखिए आपस में क्या हो रहा है, फिट हो रहे हैं। नाउ इलेवन देखते हैं लुकअप, लुकअप Look up the good work, ठीक है, look up the good work और लुकअप और आप देखिए कहाँ पे यूज कर सकते हैं। लुकअप नहीं, आप देखिए यहीं पे बस यूज़ कर, look up the look up work भी आप कर सकते हैं, look up the good work भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। दूसरा फोर्थ, उसके बाद ट्वेल्थ क्या है, ट्वेल्थ है गिव इन। अब गिव इन को हम कहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं, गिव इन देखिए यहाँ पे देखिए लैंग्वेज लिखा है तो लैंग्वेजेस लिखा है, यहाँ पे गिव इन लैंग्वेजेस आप कर देंगे। क्यों कर देंगे, देखिए फिट कैसे हो रहा है ये। तो यहाँ पे जैसे अब हम लोग कभी आ, कोई चीज़ मान लीजिए किसी को दे रहे हैं, एक एग्जांपल मैं बता, बता, बता करके आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे कि आप किसी भी चीज़ को आप एक रिटर्नली दे रहे हैं आप किसी को, ठीक है, तो आप गिव इन लैंग्वेज अब जब आप कह रहे हैं तो लैंग्वेज मान लीजिए वहाँ पे सिर्फ आपने इंग्लिश में लिखा है या फिर सिर्फ आप हिंदी में आपने लिखा है, तो वहाँ पे क्या है आपने सिर्फ एक लैंग्वेज में लिखा है। तो आपसे जब कोई कहेगा गिव इन लैंग्वेजेस, मतलब कि बहुत सारी लैंग्वेजेस में मुझे ये चीज़ चाहिए, तो वहाँ पे देखिए ये चीज़ यूज होता है, ठीक है, गिव इन लैंग्वेजेस मतलब कि बहुत सारी लैंग्वेजेस में मुझे चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे फिट हो रहा है गिवन लैंग्वेजेस। Now thirteen है, थर्टीन में हम लोगों ने हैव, हैव देखिए पहले हम लोगों ने देखा है हैव टी, हैव टी यहाँ पे हो, हो सकता है। उसके बाद हैव अ शॉवर भी हो सकता है, हैव वॉक हो सकता है, हैव द गुड वर्क हो सकता है, ठीक है, हैव वर्क हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं। फोर्टीन है पिकअप। पिकअप की अगर हम लोग बात करें तो पिकअप देखिए क्या हो सकता है, pick up the, pick up the good work हो सकता है, पिकअप द वर्ड हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं आपका। आ, उसके बाद लास्ट देख लेते हैं, लास्ट क्या है, कीप अप। तो keep up the good work, यहाँ पे देखिए गुड वर्क यहाँ पे देखिए फिट हो रहा है आपस में, keep up the good work या फिर कीप अप द वर्क, ठीक है। तो ये सारी, ये दोनों क्या हैं, ये आपस में फिट हो रहे हैं। तो आप यहाँ पे कीप अप पे ये भी यूज़ कर सकते हैं, keep up the good work और या फिर कीप अप वर्क। तो ये सारी की सारी बातें थी कि मतलब कौन किससे मैच कर रहा है, मतलब कौन आपस में फिट हो रहा है। तो ये सारी बातें आप वहाँ पे अपने क्लास में बात करोगे, डिस्कशन करोगे, ठीक है, और अपने नोटबुक में लिखोगे। उसके बाद अब नीचे देख लेते हैं, नीचे क्या है, नीचे है आ, इसके बाद आते हैं नीचे एक्सरसाइज सी। एक्सरसाइज सी क्या है, लिसन एंड मार्क। तो लिसन एंड मार्क यहाँ पे लिसन पता नहीं क्यों लिखा गया, मुझे भी नहीं पता है, बट यहाँ पे मैं ये जानता हूँ कि यहाँ पे करना क्या है, ठीक है। सो करना ये है कि जो भी यहाँ पे देखिए फिगर दिया गया है, अब इस फिगर को देख करके आपको को लोकेशन बनाना है और वही सेम को लोकेशन आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। फर्स्ट के लिए यहाँ पे कोलोकेशन लिखेंगे, इसके लिए यहाँ कोलोकेशन लिखेंगे, इसके लिए यहाँ कोलोकेशन लिखेंगे। अब लिखना कैसे मैं आपको बता दे रहा हूँ और, और क्या कोलोकेशन लिखना है। तो सबसे फर्स्ट की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो ये देखिए डांस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप लिख देंगे लेट्स लेट्स डांस. दो वर्ड यहाँ पे यूज़ हुआ और दोनों आपस में फिट हो रहे हैं, तो यहाँ पे लेट्स डांस हो जाएगा। उसके बाद ये है, इसमें देखिए आइडिया है, यहाँ पे ऊपर जो बल्ब जला है तो हम लोग जानते हैं ये आइडिया हर जगह जो हम लोग को दिखाया जाता है। जब भी जैसे मोटू पतलू में भी आपने देखा होगा, तो वहाँ पे मोटू पतलू जब देखते होंगे आप, अगर आप लोग देखते होंगे तो वहाँ पे यूज़ करते हैं I have a idea, मतलब कि आइडिया जब भी आता है तो वहाँ पे कहता है वो, ठीक है। जैसे पतलू जो होता है वो आइडिया कहता है, तो वहाँ पे देखिए बल्ब इस तरीके का जलता है, तो हम लोग जानते हैं ये ब-, यह जो बल्ब है ये आइडिया का सिंबल है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, गेट अ आइडिया और have a idea, I have a idea, ठीक है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं एक। उसके बाद यहाँ देखिए ये गाना गा रहा है या गा रही है, पता नहीं क्या है, तो यहाँ पे गाना जो भी है तो ये क्या करेंगे, लेट्स सिंग और, अ, सिंग अ सॉन्ग, ये भी आप बना सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट आएंगे आप यहाँ पे, तो यहाँ पे है, अ, रीड न्यूज़पेपर, ठीक है, रीड न्यूज़पेपर और इट्स न्यूज़पेपर टाइम। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे लेंगे तो यहाँ पे टेक मेडिसिन, यहाँ पे ये क्या कर रहा है, ये दवाइयाँ ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे टेक मेडिसिन। उसके बाद सिक्स्थ है गो फॉर होम, ये देखिए घर अपने जा रहा है या, अ, तो यहाँ पे क्या करेंगे गो फॉर होम। उसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, अ, टेक अ क्लास, ये देखिए क्लास में है ये लोग, सो यहाँ पे आप लिखेंगे टेक अ क्लास। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, अ, लेट्स प्ले और, अ, प्ले सम, अ, प्ले इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, लेट्स प्ले इंस्ट्रूमेंट्स। तो यहाँ पे देखिए ये इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है, तो यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट आप लिख देंगे लेट्स प्ले इंस्ट्रूमेंट। उसके बाद ये देखिए सिनेमा है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं इट्स अ सिनेमा टाइम और या फिर गो फॉर सिनेमा, ठीक है, गो फॉर सिनेमा। अब उसके बाद ऊपर आते हैं हम लोग, ऊपर अब, अ, सेकंड लाइन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये ग्रुप है एक, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं मेक, मेक अ ग्रुप। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ये कट गया है फिगर, बट आपकी, अ, आप जब बुक में देखोगे वहाँ पे बिल्कुल क्लियर होगा ये पिक्चर, तो आपको वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होगा समझने में, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं मेक अ ग्रुप। उसके बाद यहाँ पे देखिए शॉपिंग के लिए जा रही है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं गो फॉर शॉपिंग। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, हैव अ टी या फिर, अ, टेक टी, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ आप बना सकते हो और ये बना बना के आपको देखिए यहाँ लिखना है, सेकंड का यहाँ पे हो गया, फर्स्ट का यहाँ पे हो गया, ये थर्ड जो है यहाँ इसका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिखना है, ये आपको अपने नोटबुक पे करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, देखिए, अ, अ, यहाँ पे देखिए मेक अ कॉल आप कर सकते हैं, क्योंकि ये देखिए लैपटॉप पे बैठी है, उसके बाद अपने कानों में इसने, अ, वो लगा करके रखा है, क्या उसको कह सकते हैं, मतलब कि जिससे मतलब बातचीत हम लोग करते हैं, माइक कह सकते हैं, माइक इसने अपने कानों में लगा करके रखा है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं मेक अ कॉल और मेक अ वीडियो कॉल, ठीक है, लैपटॉप से। So make a video call आप यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है, गो फॉर पिकनिक आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद ये है गो फॉर पार्टी आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लिख सकते हैं लेट्स एंजॉय आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टेक अ रेस्ट, ठीक है, टेक रेस्ट यहाँ पे आप लिख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखिए take selfie, take a selfie आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद अब ऊपर आते हैं हम लोग, ऊपर यहाँ पे देख लेते हैं, ये यहाँ पे देखिए, अ, फिगर पूरा क्लियर नहीं है और मुझे याद भी नहीं है कि बुक में किस तरीके का फिगर है, बट आई थिंक आप यहाँ पे लिख सकते हैं go for a kitty party. कहने का मतलब देखिए एक मतलब ये लड़की है, लड़कियाँ जा रही हैं, लड़की दोनों जा रही है, अ, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, अ, गो फॉर किटी पार्टी। और उसके बाद ये फिर लेट्स थिंक आप यहाँ पे कर सकते हैं क्योंकि ये लेट करके सोच रहा है, या फिर लेट्स रिलैक्स और इट्स रिलैक्स टाइम, तो यहाँ पे आ, ये भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लिख सकते हैं गो फॉर फिशिंग, ठीक है, यहाँ पे आप बना सकते हैं गो फॉर फिशिंग। उसके बाद यहाँ पे आप लिख सकते हैं आ, क्या कह सकते हैं आप, टेक टेक अ रेस्ट या फिर इट्स गो फॉर स्लीप या फिर इट्स स्लीपिंग टाइम, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बना सकते हैं कुछ भी, ठीक है। सो अब यहाँ पे, यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, देखिए नेक्स्ट यहाँ पे बीच है, तो गो टू बीच आप कर सकते हैं यहाँ पे, गो टू बीच और गो टू एनी, नहीं यहाँ पे बीच ही आप करेंगे, गो टू बीच है क्योंकि ये देखने में बीच लग रहा है, तो आप यहाँ पे लिख देंगे गो टू बीच। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं गो फॉर अ डिनर। यहाँ पे देखिए खाना खाने पूरी फैमिली के साथ, और ये रात का समय लग रहा है देखने से, तो यहाँ पे आप लिखेंगे गो फॉर अ डिनर। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे देखिए नोट बना रही है ये, तो आप यहाँ पे लिखेंगे मेक अ नोट, यहाँ पे आप लिख देंगे मेक अ नोट। अब यहाँ देखिए सॉवर में है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे टेक अ सॉवर या फिर हैव अ सॉवर, ठीक है। और उसके बाद अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए लास्ट क्या है, लास्ट है आप यहाँ पे देख, इसे देखने से लग रहा है कि ये मतलब कहीं पे जा रही है, तो आप ये लिख सकते हैं गो आउटसाइड और गो फॉर पार्टी। तो ये सब देखिए आप अपने थिंकिंग के हिसाब से यहाँ पे कोई भी कोलोकेशन बना सकते हैं, ठीक है। आपको इसे देख करके आप ऑब्जर्व करके आपको क्या लग रहा है कि ये क्या करने जा रही है, ठीक है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बना सकते हैं। सो, इस लेसन में सिर्फ इतना ही था। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे जो होते हैं वो कोलोकेशन में कंफ्यूज हो ही जाते हैं। सो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा ये लेसन। अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। अगर आपको हिंदी नहीं समझ में आ रहा तो आप वहाँ पे इंग्लिश में पूछ सकते हो। अगर आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है, हो रहा है तो आप वहाँ पे हिंदी में मुझे पूरे क्लियरली पूछ सकते हो, मैं आपको पूरी तरीके से क्लियरली वहाँ पे बता दूंगा इंस्टाग्राम पे। So thank you so much for watching this video.